नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल Acharya jagendra Mishra में। दोस्तों, अगर आप अपनी लाइफ में कुछ नया सीखना चाहते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। 500 साल के बाद बन रहा है दुर्लभ महाशुभ संयोग। एक फरवरी मौनी अमावस्या, पुरानी झाड़ू से करें उपाय, आपके पितृ करेंगे आपको मालामाल, छप्पड़ फाड़ के पैसा आएगा घर में। दोस्तों, माघ मास की अमावस्या को मौनी अमावस्या के नाम से जाना जाता है। इस दिन पवित्र नदी में स्नान कर दान करने से सभी पाप धुल जाते हैं और पुण्य की प्राप्ति होती है। मौनी अमावस्या के दिन मौन व्रत रहकर किया गया व्रत, यानी कि इस दिन व्रत में कुछ भी बोला नहीं जाता, इसलिए इसे मौनी अमावस्या कहा जाता है। लेकिन अगर आप पूरे दिन मौन रहकर व्रत ना कर सके तो मौनी अमावस्या पर सुबह उठने के बाद सवा घंटा तक मौन व्रत अवश्य रखें। इस दौरान आप स्नान कर भगवान का पूजन करें और उसके पश्चात दान करें। ऐसा करने से 16 गुना अधिक पुण्य फल की प्राप्ति होती है। इस बार मौनी अमावस्या एक फरवरी दिन मंगलवार को है। मंगलवार के दिन आने वाली अमावस्या को भौमवती अमावस्या के नाम से भी कहा जाता है। इस बार 31 जनवरी को दोपहर दो बजकर अठारह मिनट के बाद अमावस्या तिथि शुरू हो जाएगी। इसलिए इस बार सोमवार के दिन भी आधे दिन अमावस्या रहेगी, जिससे सोमवती अमावस्या का भी संयोग बन रहा है। क्योंकि इस बार के इस मौनी अमावस्या पर कई सारे दुर्लभ शुभ संयोग और कई वर्षों के बाद महाशुभ संयोग का निर्माण हो रहा है। साथ ही दोस्तों, इस बार की मौनो, मौनी अमावस्या पर सर्वार्थ सिद्ध योग और महोदय योग का निर्माण हो रहा है, जो कि कई सौ वर्षों के बाद ऐसा दुर्लभ योग बन रहे हैं, जिससे कि इस बार की यह मौनी अमावस्या कई गुना अधिक पुण्य फलदायी हो गई है। मौनी अमावस्या के दिन पितरों के निमित्त श्राद्ध तर्पण पिंडदान करना चाहिए। ऐसा करने से पितृ प्रसन्न होते हैं और अपने परिवारजनों को आशीर्वाद देते हैं। पितरों के आशीर्वाद से सुख समृद्धि, धन दौलत और वंश में वृद्धि होती है। साथ ही पितृदोष से भी मुक्ति मिलती है। मौनी अमावस्या पर गंगा नदी का जल अमृत के समान हो जाता है। कहा जाता है कि देवी देवता भी मौनी अमावस्या पर गंगा में स्नान करने आते हैं। इस दिन गंगा स्नान करने से सभी पाप मुक्त हो जाते हैं, निरोगी काया प्राप्त होती है और मृत्यु के बाद मोक्ष की प्राप्ति होती है। शास्त्रों के अनुसार मौनी अमावस्या का खास महत्व है। अन्य अमावस्याओं की तुलना में मौनी अमावस्या पर जो भी स्नान दान, जप तप या उपाय किए जाते हैं, वह अधिक शीघ्र ही शुभ फलदायी होते हैं और कई गुना अधिक पुण्य फल प्रदान करते हैं। आज की इस वीडियो में हम आपको इस अमावस्या पर करने वाले कुछ बहुत ही आसान और असरकारक उपाय बताने जा रहे हैं। इन उपायों को करने से भगवान श्री हरि विष्णु और माता लक्ष्मी जी के साथ ही पितृदेवों की भी आशीर्वाद मिलेगी। पितृदेव भी प्रसन्न हो जाते हैं और पितरों का आशीर्वाद प्राप्त होता है। पितरों की कृपा से भी बिगड़े काम बनने लगते हैं। दोस्तों, इन उपायों को सही प्रकार से करने के लिए आप हमारे इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा और साथ ही वीडियो को लाइक करिएगा और ज्यादा से ज्यादा शेयर अवश्य करिएगा। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा।
दोस्तों, इस उपाय को करने से भगवान विष्णु माँ लक्ष्मी की कृपा से जीवन भर धन की कोई कमी नहीं रहती, धन संबंधित समस्याएँ दूर हो जाती है, साथ ही दुख दारिद्रता का नाश हो जाता है, पितरों के आशीर्वाद से कष्टों से भी छुटकारा मिलता है। पुराणों के अनुसार मौनी अमावस्या के दिन यानी कि बहुत ही विशेष दुर्लभ शुभ संयोग बनता है। अमावस्या भगवान विष्णु जी को समर्पित होती है। इस दिन भगवान विष्णु प्रसन्न मुद्रा और माता लक्ष्मी जी प्रसन्न मुद्रा में रहते हैं, इसलिए इस दिन भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी जी की पूजा करने से कष्टों से छुटकारा मिलता है। आप इस दिन इन्हें ही पितृ मान के इनकी पूजा आराधना करें, घर में सुख समृद्धि आती है। पुराणों में मौनी अमावस्या को एक बेहद पवित्र दिन माना जा, जाता है। इस दिन आप लहसुन, प्याज, मांस, मदिरा आदि का सेवन बिल्कुल ना करें, मांसाहारी बिल्कुल ना करें, शाकाहारी का ही सेवन करें, हो सके तो व्रत भी रखें। आप मौनी अमावस्या के दिन ब्रह्मचर्य का पालन करना चाहिए। मौनी अमावस्या के दिन परिवार में सुख शांति बना के रखना चाहिए, लड़ाई झगड़े से दूरी बना के रखना चाहिए। पितरों को प्रसन्न करने के लिए और पितरों को आशीर्वाद पितरों से प्राप्त करने के लिए एक शुद्ध लोटे में आप जल भर लें। जल में थोड़ी सी मिश्री और थोड़े से काले तिल डाल लें। अब इस जल को दक्षिण दिशा की तरफ मुख करके चढ़ाएँ। जल चढ़ाते समय ओम पितृदेवाय नमः इस मंत्र का आप जाप जरूर करें। जब जल चढ़ाने के बाद पितृ, पितृदेवों को प्रणाम करें। इससे पितरों का आशीर्वाद प्राप्त होता है और पितृदोष से भी मुक्ति मिलती है। मौनी अमावस्या के दिन माँ लक्ष्मी जी को आप ग्यारह कौड़ियां अर्पित करें और मौनी अमावस्या के दिन झाड़ू का एक आसान सा उपाय करके आप माँ लक्ष्मी जी को प्रसन्न कर सकते हैं, क्योंकि झाड़ू माँ लक्ष्मी जी का ही प्रतीक है। माना जाता है कि झाड़ू हमारे घर से गंदगी हटाती है और दारिद्रता को दूर करती है। तो मौनी अमावस्या की रात को झाड़ू का एक आसान सा उपाय करने के लिए आप अपने घर के उत्तर पूर्व के कोने को साफ करें। अब आप एक नई झाड़ू ले लें या फिर आप रोजाना आप जिस झाड़ू को अपने घर में लगाते हैं उस झाड़ू को ले सकते हैं। इस झाड़ू को लेकर आप कपड़े से पोंछकर साफ करें। इसके बाद इस झाड़ू को आप अपने घर के यानी कि साफ करने के बाद उत्तर पूर्व के कोने पे लिटा कर रख दें। ध्यान रखें, इस उपाय को करने के लिए आप ऐसी झाड़ू ना लें जो आप इस्तेमाल नहीं करते हैं, यानी कि जो बेकार हो गई है। आपको ऐसी ही झाड़ू लेनी है जिसका आप इस्तेमाल करते हैं या बाद में करेंगे। झाड़ू की पूजा करने के लिए झाड़ू के हैंडल पर कलावे से तीन धागे लपेटकर एक गांठ बांध दें। इसके बाद आप झाड़ू के हैंडल पर हल्दी और कुमकुम से तिलक करें। फिर आप हाथ में थोड़ी सी साबुत चावल, हल्दी, कुमकुम, केले को लें और अगर बत्ती या पुष्प हो तो वो भी आप यहाँ पर रख दें। अब हल्दी का कुमकुम, चावल और पुष्प को झाड़ू के ऊपर छिड़क दें। अब एक सुगंधित अगरबत्ती भी जलाएँ। फिर माँ लक्ष्मी जी को हाथ जोड़कर प्रणाम करें और अपनी मनोकामना बोलें।
और अपने घर से दरिद्री गरीबी को दूर करने के लिए प्रार्थना करें। घर में सुख समृद्धि और सौभाग्य प्राप्ति की कामना करें। रात में कोई कपड़ा झाड़ू को ढक दें ताकि किसी की नज़र ना पड़े। सुबह उठकर आप झाड़ू के पास जाकर माँ लक्ष्मी जी को प्रणाम करें। इसके बाद झाड़ू उठाकर सबसे पहले आप रसोई घर में झाड़ू लगाएँ और फिर पूरे घर में लगाएँ। पूर्णिमा अमावस्या की रात यानी कि इस मौनी अमावस्या की रात को यह आसान सा उपाय करने से माँ लक्ष्मी कृपा से घर में गरीबी और दरिद्रता दूर हो जाती है। माँ लक्ष्मी कृपा से मौनी अमावस्या के दिन यानी कि मौनी अमावस्या की रात अगर यह उपाय झाड़ू का करते हैं तो आपके घर से गरीबी कोसों दूर होगी, माँ लक्ष्मी कृपा बरसेगी। एक छोटा सा और भी आप यानी उपाय कर सकते हैं। मौनी अमावस्या की आप यानी कि सूर्योदय से पहले ही क्या करें कि सुबह उठकर आपके घर में जो झाड़ू है, यानी कि अगर नई झाड़ू है तो अच्छी बात है, या फिर आप जिसका इस्तेमाल करते हैं, लेकिन आप ध्यान रखें नई झाड़ू ही आपको अगर एक दिन पहले ही खरीद कर लेकर आ जाएँ तो क्या करें कि मौनी अमावस्या की सुबह आप किसी आसपास मंदिर पे जाकर आप तीन झाड़ू जाकर यानी कि जाएँ और मंदिर की साफ़ सफ़ाई करें और वहीं पर आप रखकर चले आएँ, मंदिर पर रखकर आए। ये गुप्त दान है। मौनी अमावस्या के दिन अगर आप ये गुप्त दान झाड़ू का करते हैं तो जीवन में गरीबी कभी आपके घर में प्रवेश नहीं करेगी। यानी आपको नई झाड़ू पहले खरीद कर लाना है और मौनी अमावस्या की सुबह सूर्योदय से पहले कोई देखे ना, कोई रोके ना, कोई टोके ना, पहले जाएँ मंदिर के यानी कि सीढ़ियों की साफ करें, मंदिर में साफ करें, जहां तक आप संभव साफ करने का साफ कर लें, फिर आप वहीं छोड़कर झाड़ू को चले आएँ। ये नई झाड़ू कोई अगर आपका ये वहां पर रख कर आए, कोई लेकर जाएगा तो ये दान है, एक तरह से पुण्य दान, ये गुप्त दान है। तो झाड़ू का ये प्रयोग आपके जीवन से गरीबी को दूर करेगा, सुख समृद्धि को बढ़ाएगा और आपके घर में पितृदेव प्रसन्न होकर आपके घर से छप्पड़ फाड़ धन की वर्षा करेंगे और माँ लक्ष्मी के साथ साथ पितृदेवों की कृपा प्राप्त होगी। पितृदेवों का आपको आशीर्वाद मिलेगा और आपको कर देंगे माला माल। तो दोस्तों पुरानी झाड़ू से करें ये उपाय ताकि जीवन में सुख समृद्धि प्राप्त हो। तो दोस्तों कमेंट में जरूर लिखेंगे जय माँ लक्ष्मी और साथ ही वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करिए। जय माँ लक्ष्मी।